तो आप सब कैसे हो अशा करते हैं आप सब अच्छे होगे तो आगे एक और नए वीडियो के साथ में तो आज तुमको दिखाएंगे मेंधी फंसन का बैगराउंड कैसे करते हैं मेंधी फंसन का बैगराउंड किया हूं सब उसमें जितना भी सामाल लगा है अर्टिपिसल लगा है फ्लावर जो एलो कलर गेंदा माला वह भी आर्टिपिसल है तो आपको चलो दिखाते हैं हमने कैसे डेकोरेशन किया हूं तो भाई उससे पहले अगर चैनल कर लो सब्सक्रा लगाया हूं रिंग का और उसमें एलो माला एलो कलर का गेंदा माला जुला दिया हूं बाकी बीच में देख सकते हैं भी कलर फूट जुला दिया हूं वह यह क्या बोलते हैं उन का रीबन बना हुआ है तो मैंने वही जुलाए हूं बाकी जो फ्लावर हमने यूच किया हू जो बड़ा बड़ा बंच आता है घर में उसमें गुल दस्ता में लगाते हैं हमने वह वाला बंच यूच किया हूँ बाकि जो खाली खाली जगा जो पड़ा है उसके लिए हम अपना फ्लावर खुला वाला फ्लावर होता है वह यूच किया हूँ रोज हो गया काडनेसर हो ग पचकेखा उसको मिलब जो लूज फ्लावर है उससे कवर करें तो देख सकते हो अब वी कवर कर रहा हूं जो बंच वाले फ्लावर हैं मन्या हमारे हैं तो देख सकते हो तो बंच वाले जो हम फ्लावर लगा रहे हैं उसमें रोज भी है और बहुत सारे फ्लावर हैं इना दूर कैमरा रखा है तो आपको उतना नीद दिख पा रहा है लेकिन पहले बंच वाले फ्लावर लगा देते हैं उसके बाद हम लूज वाले फ्लावर लगा देंगे तो भाई हमारा भी कर रहा है फ्लावर में फिन तो देख सकते हो नीचे बेट के फिन कर रहा है उसके बाद जब हम ये वाला पूरा फ्लावर लगा लेंगे उसके बाद ये वाला फ्लावर लगा लेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि हमने कैसे डेकॉरेशन किया हूँ सिंपल सा है और आप बिचाओगे तो आप भी कर सकते हो तो देख सकते हो लगा दिया हूँ थोड़ा बहुत तो पहले इसी से जितना ये बंच वाला फ्लावर है उसी को पूरा लगा लेते हैं उसके बाद जितना भी गैप जगा बशेगा तो उसमें हम जो लूज वाला हमारा फ्लावर होता है हें डेंजिया हुआ रोज हुआ कार्नेसर हुआ वाला बीच में खली खली जो जगा रहेगा वापे लगा देंगे ताकि पूरा अच्छा से बराबरा रिंग दिखे तो देख सकते हो मैं कैसे लगा रहा हुआ बाकि अगर जिसमें हम फूल कोच रहे हैं वो जो हम फोम यूच किया हूँ गदा वाला फोम होता है उसी को यूच किया हूँ उसी में हम फ्लावर कोच रह यह लूज वला लगा देख सकत in आड कर दिया हो यह मैं आपको दिखाते हैं तो देख सकते हो किश तरीके से इम मत्तक स्कार लगाते हैं पिन करना पढ़ते में जारू का 혹시 काटी करना पड़ता है तो सरी ना सीजलग जर पर होता है तो से में प्रिंटकर ना पड़तार है फिर उसको जलदी-जलदी लगाना पड़ताम ओंगर जो बाइच मेयरता प्रावर confessed से देख सकते हैं अभी हमारा जहांता है मलब हलका फुल का फुल हो चुका है बकी कहीं कहीं पर जगा खाली है बकी मेरे इस आप से तो पुरा फुल हो गया देख सकते हैं किस तरीके से दिग रहा है कि कि तो अब देख सकते हो कि थोड़ा बहुत खाली नीचे में फ्लावर बचा है नीचे में थोड़ा लगा देते हैं ताकि गयब गयब नहीं लगे और भाकी तो मेरा पूरा कंप्यूट हो चुका है और इसमें भी हमको लगाना है लाइट लाइट जो लगाएंगे हम उसका जो फोकस करेंगे वाइट कलर करेंगे क्योंकि वह मिक्स वाला लाइट होता है जिसको पार लाइट बोलते हैं तो हम उसको एक ही कलर में छोड़ देंगे कि वाइट कलर में flipping कर देंगे तो साइड से तार निकालेंगे इताकि कोई बच्चा छुनी सके तो साइड से तार निकालना परता है पुरा दीवाल के साइड से ले जाएंगे वहांर आप पॉइंट में लगा देंगे और उसके बाद पार लैफ चल वह जाएगा तो पार लाइट में क्या वह तार थोड़ा कटिंग ता उसके लिए हम टेप पहले लगा देते हैं क्योंकि किसी करण नहीं लग जाए तो थोड़ा इस लिए तार लगा देते हैं अच्छे से कहीं कट ना रह जाए अब है तो अब जाल चालू हो गया लइट देख सकते हो है कैसा देगह रहाई बथाना कम केमन्ड करके सब्सकूरण बथा कर लाइट कर दियो मैं तो आप देख सकते हो और बताना कंनि Fast करके काईसा देग रहा यह जिदन और अभी मैंने रख दिया हूँ काउच काउच को पर गरीन कपड़ा डाल दिया हूँ ताकि मेंदी पर मेंदी फंसने तो हरा बारा दिखना चाहिए तो उसके लिए हमने काउच लग दिया बाकी साइड में देख सकते छोटा से सैकल रखा हुआ है और मटका भी रखा हुआ ह झाल तो हँआ काता है और मटका बाकी साइड है और मेंदी कि अश्वार रखा हुआ है और ममटका भी तो हुआ हुआ पर सिस्वार्वाणाब जड़ जभी को जाए और में वाला उना है पर दो हुआ है जए काउग तो है वारा दिएू